अगर आप एक यूट्यूबर हैं, एजुकेशनल कंटेंट क्रिएटर हैं या फिर एक टीचर हैं या ऑनलाइन आप कोर्सेज बनाते हैं, तो आप लोगों को एक प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा ज़रूर आती होगी, वो है screen recording. कैसे हम एचडी क्वालिटी में या 2K क्वालिटी के अंदर किस तरह अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करें, साथ ही हमारा फेस कैम भी रिकॉर्ड हो जाए, ऑडियो भी हमारी वहीं पर रिकॉर्ड हो जाए, हमने कोई प्रेजेंटेशन देनी है तो हमें बहुत सारे इशूज़ आते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा सॉफ्टवेयर लेकर आया हूँ जो ना सिर्फ आपके लिए बेहतरीन screen recording कर सकता है इन सभी फीचर्स के साथ, बल्कि उसी सॉफ्टवेयर में आप लोग अपनी उन्हीं वीडियोस को, उन्हीं लेक्चर्स को एडिट भी कर सकते हैं, यानी कि ऑल इन वन सॉफ्टवेयर आप लोगों के लिए। तो आज मैं आप लोगों को कंप्लीट ट्यूटोरियल देने वाला हूं कि इसको यूज़ कैसे करते हैं और किस तरह ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो आइए सीखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस वीडियो में जिस सॉफ्टवेयर की मैं बात करने वाला हूँ वो है DemoCreator. Wondershare की तरफ से एक और बेहतरीन सॉफ्टवेयर आ चुका है कंटेंट क्रिएटर्स के लिए, यूट्यूबर्स के लिए। अगर आप, आप किसी भी लिहाज से आपको स्क्रीन रिकॉर्डर की एक ज़रूरत महसूस होती है कि लेक्चर्स रिकॉर्ड करने हैं, presentations बनानी है, तो ये भाई आपके लिए ऑल इन वन सॉफ्टवेयर होने वाला है। इसका फ्री वर्जन भी अवेलेबल है, आप इसे फ्री में भी यूज़ कर सकते हैं, बट ऑब्वियसली अगर आपको प्रीमियम फीचर्स चाहिए तो आप इसे बाय भी कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि यस इट्स वर्थ इट कि आप इस सॉफ्टवेयर को बाय करें, बिकॉज जितने फीचर्स आपको एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर मिल रहे हैं उसके लिए आपको मल्टीपल सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने पड़ते हैं और उसमें से कुछ आपको सॉल्यूशंस फ्री में मिलते हैं, कुछ पेड में मिलते हैं। देखा जाए तो खर्चा उल्टा आपका बढ़ जाता है और सरदर्दी अलग बढ़ती है कि इस सॉफ्टवेयर से ये काम होगा, उससे ये काम होगा। एक एक चीज़ यहाँ पर अगर मैं स्क्रीन पर आपको दिखाऊँ, आपको प्रेजेंटेशन रिकॉर्ड करनी है, आपको इन्हीं वीडियोस को एडिट करना है, और एडिटिंग में यार इतने तोड़ू इफेक्ट्स आपको मिल जाते हैं जो कि आपकी वीडियो के अंदर भाई चार चांद लगा देते हैं। 4K तक की यहाँ पर आप इसके अंदर रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, ए अवतार, रिकॉर्ड विद वर्चुअल कैमरा, बहुत सारे फीचर्स आपको इस एक सॉफ्टवेयर के अंदर मिल जाते हैं। तो आपने सिंपली यहाँ से डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर लेना, आपको डिस्क्रिप्शन में, अ, इस सॉफ्टवेयर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कर लेने के बाद आपने इस सॉफ्टवेयर को सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। विंडोज़ एंड मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। इंस्टॉल करने के बाद ये इसका इंटरफेस है। यहाँ पर सबसे पहले, अ, मैं इसकी सेटिंग्स के बारे में बताता हूँ। आपने अपना यहाँ पर आकर अकाउंट लॉगिन कर लेना है, क्योंकि जो आपने परचेज़ किया होगा तो वो आपके अकाउंट के साथ फ़ौरन यहाँ पर सिंक हो जाएगा। बहरहाल मैं सिंपली वापस होम के बटन पर आ जाता हूँ। यहाँ पर आपके पास देखिए स्केड्यूल रिकॉर्डिंग है, वीडियो प्रेजेंटेशन का भी ऑप्शन है और यहाँ पर न्यू रिकॉर्डिंग। मैं सबसे पहले आपको न्यू रिकॉर्डिंग यहाँ पर करके दिखाता हूँ कैसे होगा। बहुत ही सिंपल है और बहुत सारे ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। ये इसका, अ, स्क्रीन रिकॉर्डर है। सबसे पहले इसके अंदर देखें आप यहाँ पर से, अ, मल्टीपल स्क्रीन अगर आपके पास है, जैसे यहाँ पर मेरे पास मल्टी, अ, मल्टीपल मॉनिटर्स हैं तो यहाँ पर मैं उनको सेलेक्ट करके रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ। 2K तक की मैं screen recording कर सकता हूँ, फुल एचडी कर सकता हूँ, एचडी में कर सकता हूँ। बहुत सारे ऑप्शन है। कस्टमाइज़ करना है, मैं यहाँ से कस्टमाइज़ अपने हिसाब से भी ये फ्रेम वगैरह यहाँ पर ये देखें मैं इसको सेट कर सकता हूँ। इसके अंदर आपको कोई, अ, इस लिहाज से प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ से आपने कर लिया, उसके बाद आपने, अ, स्पीकर यहाँ से सेलेक्ट करना है, वो आप कर सकते हैं। माइक्रोफोन आपको सेलेक्ट करना है, आप यहाँ से माइक्रोफोन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास मल्टीपल माइक की ऑप्शन आ रही है, मैं यहाँ से कोई भी माइक सेलेक्ट करके यहाँ से रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मेरे पास कैमरा सेटअप की भी ऑप्शन आ रही है। इस वक्त मेरा मैक का जो कैमरा है वो आप देख सकते हैं, यहाँ से ये सेटअप इस तरह से दिखाई देता है आपको, यहाँ पर दिख रहा होगा। इसके अलावा ये मज़े की बात है, आप अपने फेस कैम को ड्यूरिंग द रिकॉर्डिंग भी आप जहाँ चाहे इसे मूव कर सकते हैं।
इसके अंदर इसकी ये देखिए सेटिंग्स कर सकते हैं, इसका बैकग्राउंड रिमूव करना चाहिए, एआई रिकॉग्निशन का फीचर है, आप इसे इनेबल कर सकते हैं। अगर आप फेस मूव कर रहे हैं और कैमरा आपका वैसा है तो ये भाई उसमें भी आपको हेल्प करेगा। आप स्क्रीन टिल्ट करना चाहते हैं, इस तरह से दिखना है, इस तरह से दिखना है, तो आप ये दोनों काम यहाँ पर पे से कर सकते हैं। एंड अगेन साइज़ वगैरह भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। आपको अपने स्क्रीन फेस कैम के साइज़ को बड़ा दिखाना है, छोटा दिखाना है, आपको किसी कॉर्नर में लेके जाना है, समाव आपको लगता है सेंटर में रखना है, बॉटम में लेके आना है, टॉप पे, आप इसको कहीं पर भी मूव करवा सकते हैं। एंड सिंपली आप रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक कर देंगे और ये आपकी यहाँ पर रिकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। लेट्स सी, यहाँ पर ये देखें रिकॉर्ड बटन के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। screen recording करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो एडिटर की भी ऑप्शन यहीं पर मिल जाती है। आपको कोई और अलग से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की जरूरत नहीं, आप सिंपली इस वीडियो एडिटर के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर इस तरह से आपका यहाँ पर ये एडिटिंग सेटअप आ जाएगा। बहुत सिंपल है, सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप है और आप यहाँ पर चाहें तो लाइव रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं और आप कहते हैं कि यार यार बीच में एक आधी मैं क्लिप ऐड कर देता हूँ, यहीं पर अपनी क्लिप रिकॉर्ड करके और वहाँ पर इसको ऐड भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको आ, कुछ क्लिप ऐड करके दिखाता हूँ। इंपोर्ट मीडिया फाइल्स, और मैंने यहाँ से कुछ क्लिप्स जो हैं वो यहाँ पर इंपोर्ट कर लिए। एक मैंने फेस कैम एंड यहाँ पर मेरी screen recording. अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने अपनी जो screen recording है इसको यहाँ पर इस तरह से ऐड कर लिया। अब इसके ऊपर अगर आप देखें इस लेयर के ऊपर मैंने अपना फेस कैम ऐड कर लिया, ये मेरी एक अलग से वीडियो आ गई। अब यहाँ पर देखें मेरी सिलेक्शन है इस लेयर के ऊपर, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, मैं यहाँ से अपने फेस कैम को ये देखें इस हिसाब से भी मैं यहाँ पर एडजस्ट कर सकता हूँ। जो आप लोग नॉर्मली कह रहे होते हैं ना कि बासी भाई वो किस तरह आपका फेस साइड पे आ रहा होता है और पीछे screen recording चल रही होती है, वो सब चीज़ें जो है वो इस तरह से वर्क कर रही होती हैं। यहाँ से आप अपना वॉल्यूम अपनी क्लिप का एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे इस क्लिप का वॉल्यूम कम करना था तो वो मैंने यहाँ से उसको म्यूट कर दिया। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखें, मैं इसको अगर आपको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाऊँ तो यहाँ पर आपके पास कोई रिकॉर्डिंग ऐड करनी है, जितने भी क्लिप्स आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, वीडियो, ऑडियो, इमेजेस, जो भी चीज़ें आप डाटा इंपोर्ट करना चाहते हैं लाइब्रेरी के अंदर आप यहाँ पर अपना डाटा इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं ऑल पे आता हूँ तो मैंने यहाँ पर ये दो वीडियोज़ जो है वो इंपोर्ट की हुई हैं। इसके बाद इफेक्ट्स का सेक्शन है। अगर आप ग्रीन स्क्रीन के ऊपर रिकॉर्ड कर रहे हैं, बैकग्राउंड पर आपके ग्रीन स्क्रीन है, आप यहाँ पर इसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद देखिए अप्लाई करना बहुत ही सिंपल है। क्लिप सेलेक्ट किया, इसके ऊपर जाके आपने सिंपली ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर दी। ये देखें आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आ गई। कोई और कलर, फॉर एग्जांपल मुझे ब्लू कलर, वो देखें मेरा यहाँ से लोगो भी हट गया। तो आप यहाँ से इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। फिलहाल मुझे, मैं ग्रीन स्क्रीन यूज़ नहीं करता, मेरा नेचुरल बैकग्राउंड है, मैं उसी को यूज़ करता हूँ। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर ये क्लिप देखें, मैं इसको और थोड़ा आपको जूम करता हूँ। मैं कहता हूँ यार इसका मुझे बैकग्राउंड थोड़ा ब्लर करना है, मैं यहाँ पर ब्लर के ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगा, इफेक्ट को, और क्लिप के ऊपर आकर जस्ट ड्रॉप करूँगा। यहाँ पर आप देखिए, देखें मेरा बैकग्राउंड कितनी खूबसूरती से इसने ब्लर कर दिया। अगर मुझे लग रहा है कि यार मेरे एज डिटेक्ट ठीक से नहीं हो रहे, तो ये देखें कितना प्योर एंड क्लीन मेरा बैकग्राउंड जो है वो यहाँ पर ब्लर हो गया। मुझे ब्लर स्ट्रेंथ बढ़ानी है, मैं बढ़ा सकता हूँ, मुझे कम करनी है, आ, मैं बिलीव करता हूँ थोड़ा नॉर्मल रखें ताकि वो एक नेचुरल फील आए आपकी क्लिप के अंदर। तो आप इसको इस तरह से ब्लर भी एडजस्ट कर सकते हैं। क्लिप को मिरर करना है तो ये देखिए जी आपकी क्लिप मिरर हो गई। अब आप इसको जिस तरह चाहें इस तरह से आप कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसको फ्लिप को ऑफ कर दें, ये देखें ऑन कर दें, और चाहें तो इस इफेक्ट को यहाँ पर आप आके डिलीट भी कर सकते हैं। इफेक्ट्स के सेक्शन में आएंगे, तो आपके पास जितने भी आपने इफेक्ट्स लगाए होंगे वो यहाँ पर आपके आते जाएंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आपको एक और इफेक्ट लगा के दिखाता हूँ। लेट्स से मैंने ये एक इफ़ेक्ट लिया और यहाँ पर मैंने एक ये इफ़ेक्ट यहाँ पर लगा दिया। अभी देखिए ये मेरी स्किन स्किन टचिंग कर रहा है, ठीक है। मैंने ये सब चीज़ें मैं ऑफ कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से अंदाज़ा हो। आप ये देखें स्किन, मैं अगर ब्राइटनेस बढ़ा रहा हूँ तो ये मेरी क्लिप की ब्राइटनेस से ज़्यादा मेरी स्किन की ब्राइटनेस को कर रहा है। स्किन टोनिंग पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखें मेरी स्किन को कितना ज़्यादा इसने इन्हेंस कर दिया। और यहाँ से अगर मैं इस इफेक्ट को डिलीट करना चाहता हूँ सिंपली मैं इसे डिलीट कर दूंगा। अगर मुझे इसको डिलीट करना है तो मैं इसको भी डिलीट कर दूंगा। बाय द वे मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप कलर ग्रेडिंग और ये चीज़ें आपको इतनी ज़्यादा नहीं आती, आप सिंपली एक इफेक्ट डालेंगे, ये देखिए इसने क्लिप को कितना ज़्यादा आपके सामने यहाँ पर इन्हेंस कर दिया। इसके अलावा माउस कर्सर वगैरह आपको ऐड करने हैं, वो भी आप यहीं पर ऐड कर सकते हैं। ये जो आपका माउस जो screen recording के अंदर आ रहा होता है, आप यहाँ से सिंपली ये कर्सर को पकड़ेंगे, क्लिप के ऊपर आप अप्लाई कर देंगे तो जो भी आपका कर्सर है वो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर आपके पास डिफरेंट टेक्स्ट बिहेवियर्स हैं, क्लिप मोशन है, आप ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को फॉर एग्जांपल ये क्लिप मोशन को यूज़ करना दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा एक ऐसे लिया और मैं यहाँ से इसको स्प्लिट कर देता हूँ और मैंने यहाँ पर आके ये इफेक्ट इस वाले पार्ट के ऊपर लगा दिया, अदरवाइज़ ये मेरे पूरे क्लिप के ऊपर लग जाता। तो अब यहाँ पर अगर आप देखें और मैं अब यहाँ से क्लिप को प्ले करता हूँ तो ये देखें <laughs> ये वो जो इफेक्ट अक्सर आप बात करते हैं ना कि अलग अलग से इफेक्ट आ रहे होते हैं वो किस तरह आप लगा सकते हैं, तो आप इधर यहाँ पे डिफरेंट इफेक्ट्स यहाँ पर लगा सकते हैं, आप क्लिप मोशन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब ये देखें इस तरीके से आप अपने डिफरेंट क्लिप्स के अंदर यहाँ पर चीज़ें ऐड कर सकते हैं। अभी बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है, इसके बाद आपके पास यहाँ पर ट्रांजिशंस हैं। एक क्लिप से दूसरे क्लिप में आप ट्रांजिट करना चाहते हैं तो वो क्या इफेक्ट आएगा, किस तरह से आपकी क्लिप होगी, वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। डिफरेंट आप, आपको यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज एंड ऑप्शन मिल जाते हैं। एंड एक और चीज़ आपको बताऊँ, यहाँ पर आपको एक फेवरेट का टैब मिलता है। फॉर एग्जांपल आपको ये वाला, आपका कहते हो कि यार मैं ये वाला इफेक्ट सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ या फ्रीक्वेंटली यूज़ करूँगा, तो मैं इसको फेवरेट कर देता हूँ। फेवरेट करने से क्या होगा, मेरी सभी फेवरेट की हुई चीज़ें मेरे फेवरेट के टैब में आ जाएंगी, आपको बार बार जाकर चीज़ों को रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पर एक एस एफ एक्स स्टोर भी है, मज़ीद चीज़ें आपको चाहिए यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। ये एरो के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैप्शन, स्टिकर्स, फिल्टर्स, ऑडियो के बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सो यहाँ पर अब मैं स्टिकर्स आपके सामने आ गए हैं। यहाँ से आप सबसे पहले जो स्टिकर आपको चाहिए आप उसे डाउनलोड कर लें। जिस भी स्टिकर के ऊपर आप क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा और साथ ही आप उसका प्रीव्यू भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब मुझे इसी स्टिकर को ऐड करना है तो कुछ नहीं करना, सिंपली मैं यहाँ पर आऊँगा, ड्रैग करूँगा, ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा एंड प्ले करूँगा। अब यहाँ पर आप देखें ये स्टिकर आ गया, ठीक है। इस तरह से एनिमेट भी हो रहा है और आप बहुत सारे यहाँ पर देखें बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं। जो स्टिकर अगेन आप फेवरेट करना चाहते हैं फेवरेट करें, फेवरेट के टैब में आएंगे, यहाँ पर आपका वो स्टिकर भी फेवरेट हो जाएगा, बार बार आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और screen recording, Wondershare के सॉफ्टवेयर की आप screen recording की क्वालिटी देखना चाहते हो तो भाई ये इस वीडियो की जो screen recording आप देख रहे हैं उसकी क्वालिटी आपको कैसी लगी ये आपके सामने मौजूद है। मैं पर्सनली Wondershare के सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ, screen recording में बहुत देर से इसका यूज़ करता रहा हूँ। ये इनका नया प्रोडक्ट है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगा कि screen recording आपने की। बाज़ औक़ात क्या होता है कि मैं screen recording करता हूँ उसके अंदर मुझे कुछ इश्यूज़ आ जाते हैं कि यार मुझे ये क्लिप अभी नहीं ये माइनस करना था, ये आ गया, मुझे फॉर एग्जांपल एडिटर को क्लिप सेंड करना है, तो मैं बहुत आसानी से कुछ बेसिक सेटिंग्स करके सेंड कर सकता हूँ, जिससे मेरा भी टाइम बचता है एंड मेरे एडिटर का भी टाइम बचता है और हम टाइमली एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर पाते हैं। सो Wondershare DemoCreator का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जाएं इसे डाउनलोड करें एंड इसे यूज़ करना स्टार्ट कर दें एंड इंशाल्लाह आपको इस टूल बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। मैं मिलता हूँ फिर आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।